वेलकम दो रियलकाफेक्ट और कैसे आप सब लोग तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पंच के कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स जो आपकी हेल्प कर सकते हैं अगर आप ये कार लेने का प्लान कर रहे हैं जो पॉइंट्स आज में बताने वाला हम इस वीडियो में अगर आप इससे और हम पॉइंट्स से तो आप मुझे शेक्शनर के बता सकते हो आप कर घहां और आप ये शेंघॉे विय्क इस चीझाट अर ये जो सब्सकिना आप थे उडेल में बता सकते हुआ जो इस सारा रिव तो almost सारी conditions पे मैं इस car को test कर चुका हूँ और अगर आप यह car own कर रहे हो तो जरूर आप मेरे points से relate करोगे और agree करोगे मेरे points के साथ तो guys आज मैं आपको बचाता हूँ 5 कुछ positive points अगर आप प्लान कर रहे हो इस car का लेने का तो safety इस car का पहला positive point है and I guess हमारे इस time पे जितने consumer है वो safety को ज्यादा preference रहे है rather than mileage performance तो अगर आपका भी safety अगर first preference है तो आप definitely इस car की तरफ जा सकते हो यह इसका एक पहला positive point है and सबसे important positive point है इस car का second positive point की अगर मैं बात करूं तो second positive point इस car का मुझे लगता है इस car की visibility आप जब इस car पे बैठोगे आपको जो visibility यह car offer करती है वो बहुत ही ज़्याद अच्छी है especially अगर आप एक new driver हो तो जो यह visibility इस car पे आपको मिलेगी because यह जो segment है compact SUV segment इस segment में obviously जो SUVs car होती है high ground clearance के साथ आती है आपकी जो driving positions होती है वो उची होती है तो आपको visibility मिलती है वो कापी अच्छी मिलती है and इस car में भी ऐसा ही है आपको बहुत अच्छी visibility इस car में offer की जाती है and especially जो गर नया driver है उसके लिए visibility है बहुत matter करती है कई बार तो अच्छ आज कल जैसी आपने Indian road conditions देखी होंगी आज कल यार road में आप चलते हो road come speed breakers ज्यादा आपको मिलेंगे कहीं जगे ऐसी conditions आती है कि roads ही नहीं होती तो Indian road condition के according अगर मैं बात करूं तो इस time जो demand जो चल रही है consumer की हर लोग चाते हैं कि उनके पास एक अच्छी ground clearance वाली car हो and इस car में आपको वो ground clearance offer की जाती है तो अगर आप एक अच्छी ground clearance वाली car ढूंड रहे हो और आपका आधा travel ऐसी जगों पे होता है जहां पे roads अच्छी नहीं है या आपके जहां पे आप रह रहे होँआ speed breakers बहुत जादा है roads की condition अच्छी नहीं है तो यह car एक अच्छा option हो सकती आपके लिए because यह जो car ground clearance लेके आती है इस segment में बहुत अच्छा है और इसकी ground clearance आपको काफी help करती है खराब road conditions पे चलाने में बात करें इसके next positive point की तो वो है इस car की stability and handling इस car में stability and handling बहुत ही जबज़ज़ दी गई है और आप वो feel करोगे जब आप इस car को highway पे सलाओगे highway पे जो confidence यह car आपको देती है I don't think so this segment में कोई और car आपको offer कर पाएगी उंची ground clearance होने के बाद भी इस car में कोई body roll नहीं है और बहुत अच्छी stability provide करती है यह आपको highways पे and कहीं से भी आपको ऐसा feel नहीं होने देगी की car आपके control से बाहर जा रही है बहुत ही stable और बहुत अच्छी handling है इस car की बात करें next positive point की तो वह है इस car का AC हो सकता है कई की लोग मेरी बातों से disagree करें बट मेरा personal experience बता रहा है इस car का AC काफ़ effective है because yeah मैंने इस segment में और cars भी चलाई है मैं और brand से भी एकर इसको compare करूं तो इसका AC मुझे काफ़ effective लगता है and मुझे AC से related अभी तक कोई issue नहीं आया इस car पे इस car का AC अभी तक मैं इसको 9000 km चला चुका हूं और मुझे अभी तक AC से related कोई भी complaint नहीं आया इस car में तो AC में लिए तो इस car का एक positive point है तो guys यह तो थे कुछ इसके positive points अब बात करते हैं कुछ ऐसे points की जिसको लेके काफी confused रहते हैं लोग and काफी questions आते हैं इस car को लेके वो है इसके engine और इसकी mileage को लेके सबसे ज़्यादा queries इसी section में आते है कि इसका engine कैसा है और इसकी mileage कैसी है मैं अपने personal experience से बता रहा हूँ and जितना भी मैंने इस car को drive किया उसके basis में आपको बचाता हूँ मैंने भी कई बार यह अपनी previous videos में भी बताया है और मैं अभी भी उस point पे stick करूँगा कि इसका engine थोड़ा सा under power आपको feel होगा बस डिपेंड करता है कि आप किस तरह का आपकी driving है बिटे और किस तरह की आप power demand करते हो कार से अगर आप एक normal driver हो आप ज़्यादा गाड़ी accelerate नहीं करते आप ज़्यादा भगाते रही हो तो आपको कभी feel होगा इस कार में कि engine में को issue है बट हाँ अगर आपको कभी आपको highways पे रहन जादा होता है specially अब मैं आप आप बोलोगे यार highways पे हमने इतना चलाया है इतना चलाया है specially मैं hills की बात करना होगा अगर आपने कभी इसको hills पे drive किया होगा तो आपको feel होगा कि कई बार ये कार आपको under power लगती है मैंने इस कार को 9000 km चलाया जिसमें mostly running जो है वो highways पे रही है and highways वो भी hills पे because हमारा hills पे आना जाना जाता रहता है तो जो भी इस कार की driving रही है जो भी kilometers ये रन किया है तो majority of kilometers मैंने इसको hills पे रन किया है लगेगा कि कार में थोड़ी power की कमी है but ऐसा भी नहीं है कि कार बिल्कोल ही नहीं चल रही है बिल्कोल दब जाती है या बिल्कोल ही power नहीं है ऐसा नहीं है थोड़ा हुआँ पावर की कमी आपको feel होगी अगर आप इसको hills पे चला रहे हो and especially overtake करते समय आपको वो कमी feel होगी and अगर आप मेरी बास से लेट कर पा रहे हो तो मुझे comment section ने please बताइए तो ये point है जो मुझे feel होता है second point जो इस कार में लोग question जादा रहता लोगों का mileage का मैं personally बताओं कई लोग बोलते हैं कि कार में mileage नहीं है मार में mileage नहीं है मैंने इस कार को जितना चलाया है आज तक मेरे को जो कार ने mileage दी है अगर मैं overall average की बात करूँ मुझे इसमें around जितने किलोमेटर मैंने रन किया है 15 to 16 की mileage मुझे मिली है city की बात करूँ अगर आप high traffic पे चलते हो आपके traffic conditions बहुत ज़ादा है city पे तो आपको ये car 12 to 14 की average देगी और ये car क्या आप majority of cars अगर देखोगे अलग-अलग brands पे भी देखोगे तो आपको इतनी ही average देती है अगर कुछ specific brands को हटा दो विकास आपको एक तरह से safety भी तो इस car में offer की जारी है city में ज्यादा traffic में तो I don't think so कोई बुरा है बात करें highways की अगर आप इसको highways पे चलाओ आपकी सारी company दूर हो जाएगी mileage को लेके highways पे ये car आपको 20 plus की mileage देती है तो इस mileage को लेके personally मुझे कभी इस car से concern नहीं रहा मेरको ये on average ये car 15-16 की mileage दे रही है city and highways मिलाके तो मुझे नहीं लगता मुझे कोई ऐसा concern नहीं है in fact cities में अगर normal city traffic conditions है आपकी तो ये आपको easily 14-15 की mileage देती है और जिस safety rating के साथ ये आती है अगर मुझे 14-15 की mileage भी जे दी है तो मुझे कोई concern नहीं है इसकी mileage को लेके and I don't think so कि आप मेंसे जो भी लोग इसको चला रहे है अगर इसको अच्छी तरीके से चलाओगे तो I don't think so आपको भी mileage को लेके कभी concern होगा इस car पे and ये वीडियो जादा लंबी हो रही है तो इस वीडियो में इतनी points मेंने cover की है इसके positive points में आपसे already discuss कर चुका हूँ but ऐसा नहीं है कि हर car में positive होते हैं कुछ car में negative भी होते है तो मैं next video में आपके साथ इसके negative points भी जरूर शेयर करूँगा because हर car perfect नहीं है car में आपको positive and negative दोनों मिलेंगे तो इस car के negative points है मैं आपसे next video में discuss करता हूँ इस video में इतना ही आपका support मुझे मिल रहा है इसी तरह अपना support हमारे सथ मनाए रखे and मिलता हूँ आपसे next video में अब तक के लिए